madhya pradesh में एक और जहां हैवानियत के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है, वहीं दूसरी ओर शिवराज मामा की बुलडोजर कार्रवाई अपराधियों के हौसलों को जमींदोज करने में जुटी हुई है। ताजा मामला shivpuri जिले के करेरा थाना क्षेत्र के बडेरा गांव का है, जहां 4 दिन पूर्व एक 15 साल के नाबालिग किशोर ने एक 6 साल की मासूम बच्ची के साथ दुष्कर्म करने के बाद उसकी पीट पीट कर बेरहमी से हत्या कर दी थी। हालांकि पुलिस ने आरोपी को पकड़कर बाल सुधार गृह भेज दिया है। वहीं इस मामले में प्रशासन ने एक और बड़ी कार्रवाई करते हुए दुष्कर्म के आरोपी के घर पर बुलडोजर चलवाकर घर को जमींदोज कर दिया है। प्रशासन ने आरोपी के घर को किया जमींदोज। जानकारी के अनुसार करेरा थाना क्षेत्र के हाथरस गांव में मंगलवार की सुबह राजस्व और पुलिस विभाग की संयुक्त टीम द्वारा बुलडोजर चलाकर दुष्कर्मी के मकान को जमींदोज किया गया है। इस दौरान दुष्कर्मी के परिवार का कोई भी सदस्य मौके पर मौजूद नहीं था। बताया जा रहा है कि पुलिस द्वारा दुष्कर्म के आरोपी को पकड़ने के बाद सारा परिवार गांव छोड़कर कहीं और भाग गया है। कार्रवाई के संबंध में करेरा एसडीएम दिनेश शुक्ला ने बताया कि ये कार्रवाई ग्राम पंचायत के द्वारा की गई है। ग्राम पंचायत द्वारा अवैध अतिक्रमण हटाने के दौरान सुरक्षा की मांग की गई थी, जिस पर मौके पर पुलिस बल के साथ प्रशासन की टीम मौजूद रही। इस दौरान अवैध अतिक्रमण कर बनाए गए 2 कमरों के एक घर को जमींदोज किया गया है।
करेरा विधानसभा क्षेत्र में एक निंदनीय घटना हुई है बच्ची के साथ, नाबालिग बच्ची के साथ इतनी निंदनीय घटना हुई, क्या कहना है आपका इस पर?
प्रशासन से बात करके इस निंदनीय घटना पर 24 घंटा हम लोग प्रशासन के साथ लगे रहे और प्रशासन ने 24 घंटे में उस अपराधी को अरेस्ट किया और प्रशासन के सहयोग से आज सुबह 7 बजे बुलडोजर चला के उसका घर तोड़ने का काम किया, जो सरकार की मंशा है और ये इससे पीड़ित परिवार को सहानुभूति मिलेगी।
इसके साथ साथ शासन प्रशासन ने जो कार्रवाई करी है उसको लेके उस परिवार में प्लस विधानसभा क्षेत्र के लोगों में किस तरीके का था,
क्या बोला?
विधानसभा क्षेत्र के लोगों में किस तरीके की सोच है, उसको लेके क्या प्रशासन को धन्यवाद दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं?
नहीं, प्रशासन को धन्यवाद दे रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को धन्यवाद दे रहे हैं और हम लोग उस पीड़ित परिवार में भी जा रहे हैं। सरकार से जो भी मदद उनको होगी उसका हम प्रयास करेंगे प्रशासन और शासन के द्वारा।